जय माँ काली साथियों, आपके प्यारे चैनल SwapnaShaastra में आपका स्वागत है। आपके इस प्यारे चैनल में हम आपको बताते हैं कि आपने जो भी सपने देखे हैं उनका संकेत क्या है और आपके सपने आपको किस बात का इशारा देते हैं। तो इसलिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल SwapnaShaastra को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रिक्वेस्ट है कि जल्द से जल्द हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको पता चले कि हमने आपके किस सपने का रहस्य आपके सामने रखा है। तो आज भी हम ऐसे ही एक बड़े सपने का गूढ़ रहस्य आपको बताने वाले हैं जो आपके लिए उपयोगी साबित हो सकता है और हो सकता है कि अगर आपने भी ऐसा सपना देखा हो तो आपकी जिंदगी और आपकी किस्मत जल्द ही पलटने वाली हो। जी हाँ, आज हम आपको बताने वाले हैं कुएँ से भरा हुआ सपना जिसमें कुआँ ही कुआँ आपने देखा है। और कुआँ भी कैसा, या तो भरा हुआ कुआँ या खाली कुआँ। कई लोगों को कुएँ से भरे सपने आते हैं, एक के बजाय कई कुएँ नजर आते हैं और उसमें कुछ कुएँ खाली भी हो सकते हैं, कुछ भरे हुए कुएँ भी हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं सूखे हुए कुएँ को सपने में देखने का क्या है राज। जी हाँ, कई लोग आमतौर पर यही कहते हैं कि सपने में अगर आपने कुआँ देख लिया तो इसका एक ही संकेत है कि आपकी किस्मत अच्छी होने वाली है। कुआँ को देखना वास्तव में किस्मत बदलने वाला तो होता है, लेकिन किस तरह का कुआँ आपके लिए कौन सा संकेत लेकर आ रहा है, इस राज को, इस रहस्य को बहुत कम ही लोग सटीक रूप से बता पाते हैं। तो सबसे पहले आपको बताते हैं सपने में सूखा हुआ कुआँ देखना या ऐसे कुएँ देखना जिनमें पानी ना हो। तो चलिए, अगर आपने ऐसा कोई सपना देखा है जिसमें कुआँ तो है लेकिन वो सूखा हुआ है, उसमें पानी नहीं है और पानी है भी तो बहुत थोड़ा सा, तो साथियों ये एक चिंता करने वाला सपना है। आपको संकेत दे रहा है ये सपना कि आपके जीवन में बहुत ही बड़ी उथल-पुथल मच सकती है। आपके जीवन में जो भी खुशियाँ हैं उन पर ग्रहण भी लग सकता है। जी हाँ, इसलिए इस सपने को हल्के में नहीं लेना है आपको। इस सपने को बहुत ही ध्यान से इस पर चिंतन मनन करते हुए आगे कदम उठाना है कि आपकी जिंदगी में कोई नुकसान आपको ना उठाना पड़े और आपका जीवन सही रास्ते पर आगे बढ़े। सूखा हुआ कुआँ दरअसल ये बताता है कि किसी की कोई चीज या तो छिन गई है या छिनने वाली है। कुआँ का मतलब होता है खुशियाँ देना, लोगों को उनकी प्यास बुझाना। लेकिन अगर कुआं खुद ही सूख जाए तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि ये बहुत अच्छा संकेत नहीं है। तो इसलिए ये ध्यान रखना है कि अगर आपने सूखा हुआ कुआं देखा है, कुएं के अंदर कूड़ा देखा है, कई जगह आपने देखा होगा ना कि कुएं सूख जाते हैं तो लोग उसमें कूड़ा डाल देते हैं, कचरा से भर देते हैं। ऐसा कोई सपना आपने देखा है जिसमें कुएं में कचरा भरा हुआ है या कुआं सूखा हुआ है या फिर कुएं में पानी तो है लेकिन बहुत ही थोड़ा सा पानी है, ऐसा सपना आपके लिए चिंता करने वाला सपना है। आपको तत्काल कदम उठाना चाहिए और आप जिनकी भी पूजा करते हैं, आपके जो भी इष्ट देव हैं या माँ काली, महाकाल, भोले शंकर, भोले बाबा की शरण में जाएं और उनसे शरण मांगें, उनसे कहें कि मैंने ऐसा ऐसा सपना देखा है, मैंने देखा है कि कुआं खाली था या कुएं में कूड़ा था, मुझे जो भी खतरा है मुझे उस खतरे से बचाइए। माँ काली से आप कह सकते हैं कि हे माँ, तुम तो माँ हो, हमारी रक्षा करो, हमने ऐसा खतरनाक सपना देखा है जो हमारे लिए चिंता का विषय बना हुआ है। और माँ काली के श्री नवार्ण मंत्र का उच्चारण करते हैं माँ की प्रतिमा अथवा तस्वीर के सामने, तो माँ की कृपा आप पर बनेगी। और साथ ही भोले बाबा का पंचाक्षरी मंत्र आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगा। माँ काली का नवार्ण मंत्र है ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे और भोले बाबा का पंचाक्षरी मंत्र है ओम नमः शिवाय। इन दोनों को आप धारण कर लें, आपके जीवन में जो भी संकट आने वाला है, संभव है कि वो या तो टल जाए या उसका असर बहुत ही कम हो जाए, क्योंकि सूखे हुए कुएं का सपना देखना या कुएं में कचरा और कूड़ा भरा हुआ देखना खतरनाक साबित हो सकता है। तो इसलिए आपको तत्काल सचेत हो जाना चाहिए। और अब आते हैं इसके ठीक विपरीत दूसरा सपना, यानी कुएं में लबालब पानी भरा हुआ है ऐसा सपना देखना। पानी से भरे हुए कुएं को सपने में देखने का संकेत आपके जीवन के लिए बड़ा ही फलदायी साबित हो सकता है। ये आपको बता रहा है, संकेत दे रहा है कि अगर आपने सही तरीके से कदम उठाया और अपने देवी देवताओं की इच्छाओं के अनुसार पूजन किया, किसी भी तरह का लोभ लालच नहीं किया, तो आपका जीवन बहुत ही जल्दी तेजी गति से सुधरने वाला है और हो सकता है आपको बहुत बड़ा धन लाभ होने वाला हो। ये भी संभव है कि आपके पूर्वजों की कोई संपत्ति आपको मिलने वाली है। किसी ऐसे पूर्वज की कोई वसीयत जिसके बारे में किसी को पता भी ना हो, वो आपको मिल सकता है। हो सकता है कि पैतृक संपत्ति, पिता के गांव वगैरह की कोई संपत्ति आपको मिल सकती है। आपने अगर किसी संपत्ति को लेकर कोई मुकदमा कर रखा है तो उसमें आपको सफलता मिल सकती है। यदि आपने कोई व्यवसाय कर रखा है तो आपका व्यवसाय बहुत ही तेजी से, बहुत ही तेज गति से बड़ा होने वाला है और आपको बहुत बड़ा धन लाभ होने वाला है। अगर आप नौकरी में हैं तो ये भी आपके लिए बहुत ही अच्छा सपना है और आपको नौकरी में भारी तरक्की मिल सकती है, आपकी वेतन में वृद्धि हो सकती है। इसके साथ ही विद्यार्थियों के लिए भी ये बहुत ही अच्छे नंबर पाने का और उनके ज्ञान को बढ़ाने वाला सपना साबित हो सकता है। लेकिन एक बात का ध्यान रखना है, अगर आपने ऐसा कोई भी सपना देखा है, या तो सूखे हुए कुएं का या फिर भरे हुए सपन कुएं का, ऐसा सपना अगर आपने देखा है तो इसकी जानकारी बहुत अधिक लोगों से साझा नहीं करनी है। इसको हो सके तो केवल अपने तक सीमित रखें, इधर-उधर किसी से इसकी चर्चा ना करें। अगर आप अपने धर्मपत्नी या आपके पति जो हैं उनसे आप इसकी चर्चा कर सकते हैं, लेकिन इसको और किसी से भी इसके बारे में चर्चा ना करें। विद्यार्थी हैं तो इसके बारे में किसी मित्र से, भाई से, बहन से, माता-पिता से इसके बारे में कोई चर्चा नहीं करनी है। अगर पति पत्नी में से किसी को ऐसा सपना आता है तो वो एक दूसरे से ये सपना साझा कर सकते हैं। इसके अलावा ये सपना किसी को नहीं बताना है, चाहे सपने में आपने सूखा हुआ कुआं देखा हो या पानी से लबालब भरा हुआ सपना देखा हो। पानी से लबालब भरा हुआ सपना आपके लिए बहुत ही शुभ होने वाला है। और इतना जान लीजिए कि कुछ ऐसा लाभ भी आपको हो सकता है जिसके बारे में शायद आपने खुद भी ना सोचा हो, और हो सकता है कि कोई ऐसे धन का आपको राज पता चले जो आपका ही हो लेकिन आपसे छिन गया है। हो सकता है कि आपका कहीं फंसा हुआ धन आपको तेजी से मिलने वाला है और आपकी किस्मत चमकने वाली है। तो इन सपनों के बारे में चर्चा किसी से नहीं करना है, पति पत्नी एक दूसरे से कर सकते हैं। और इसके अलावा आप अपने भगवान से, जिनकी आप पूजा करते हैं, इष्ट देव से, और अगर आप नहीं जानते हैं कि आपके इष्ट देव या कुल देव कुल देवी कौन है, तो आप माँ काली को कुल देवी के रूप में मानते हुए, भोले बाबा को कुल देव समझते हुए उनके सामने अपना सपना प्रकट कर सकते हैं, क्योंकि ये दोनों ऐसे हैं जो किसी के भी कुल देव बन सकते हैं। इन्होंने सृष्टि को अपने हाथों में थाम रखा है, इसलिए आप इनके सामने अपने सपने को प्रकट करते हुए, अब ये बता दूं मैं आपको, अगर आप मंदिर में जाकर सपना इनके सामने प्रकट कर रहे हैं तो वहां मुंह से नहीं बोलना है, मन ही मन अपना सपना प्रकट करना है, मन ही मन बोलते हुए। आपकी आवाज सपने की बात किसी और के कान में नहीं जानी चाहिए। तो आपको ये सपना इनके सामने प्रकट करना है। अगर सूखा हुआ कुआं देखा है तो उससे भी बचाव के लिए, और भरा हुआ सपना देखा है तो उसके लिए भी आपको इनके सामने जाकर इनका धन्यवाद करना है और कहना है कि हमारे ऊपर कृपा आपकी बनी रहे, इस बात का ध्यान रखना माँ, इस बात का ध्यान रखना भोले बाबा। और साथ ही जो भी कार्य आप करें पूरे परिश्रम के साथ उसमें लगे रहें। केवल सपना देखने से सब कुछ नहीं हो जाएगा, आपको अपना काम भी पूरी लगन और मेहनत के साथ करना होगा, तभी आपका सपना आपके लिए फलदायी साबित होगा। तो साथियों, आज सूखे कुएं और पानी से लबालब भरे हुए कुएं के बारे में जो आपने सपना देखा हो उससे संबंधित जानकारी इतनी ही मैं दे रहा हूं, और जल्द ही एक नए सपने की जानकारी लेकर मैं आपके सामने आऊंगा। और यह भी कहूंगा कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे तत्काल सब्सक्राइब कर लें, ताकि हम जो भी जानकारी अपलोड करें आपको उसकी जानकारी तुरंत मिल जाए। नमस्कार, जय मां काली।